हेलो फ्रेंड्स, अभी हम डिस्कस करेंगे 2020 की एक Supreme Court ruling Abhilasha versus Prakash and others. इसमें एक मैरिड डॉटर है जो अभी अर्निंग नहीं करती है और अपने फादर से मेंटेनेंस मांग रही है, लेकिन Section 125 सीआरपीसी ये बोलता है कि बच्चों को मेंटेनेंस मिलेगी till they attain the majority, 18 साल तक की उम्र तक ही मिलेगी और उसके बाद तभी मिल पाएगी जबकि फिजिकल डिसेबिलिटी है, माना ऐसा कुछ नहीं है तो Section 125 बोलता है कि नहीं मिलेगी। उसमें केस हुआ था, रिजेक्ट कर दिया कि नहीं मिलेगी। फिर ये क्लेम किया गया कि एक और एक्ट है जी, Hindu adoptions and maintenance act 1956, उसके Section 20 सबसेक्शन 3 में लिखा है कि अगर कोई हिंदू डॉटर है तो उसको जब तक कि उसकी मैरिज नहीं हो जाती तब तक पेरेंट्स को मेंटेनेंस देनी पड़ेगी, प्रोवाइडेड वो कुछ नहीं खा रही कमा रही, मतलब वो कुछ अभी जॉब नहीं कर रही, बेशक उसकी एज 18 से ऊपर हो गए। समझने के लिए ऐसे एक सिंपल एग्जाम्पल ले लेते हैं कि एक 20 साल की लड़की है, अभी पढ़ाई कर रही है, वो नहीं कुछ कमाती है, तो क्या उसके पेरेंट्स उसको मेंटेनेंस देने को मना कर सकते हैं, या वो अगर केस फाइल करे तो क्या होगा? तो Supreme Court ने कहा बिल्कुल Section 20 subsection 3 Hindu adoption and maintenance act में फादर की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, देना पड़ेगा। बट खैर इस पर्टिकुलर केस में ये बात आई थी कि भाई आपने क्योंकि एप्लीकेशन 125 में लगाई है सीआरपीसी, वहां तो ऐसा नहीं लिखा, तो वहां नहीं मिलेगा। दैट मीन्स अगर आपको Section 20 सबसेक्शन 3 ये 1956 वाला एक्ट यूज करना है तो इसकी पिटीशन लगाओ, इसमें मिल जाएगा। ये एस्टैब्लिश हुआ इस केस में।